हेलो फ्रेंड्स, CAT एग्जाम में अप्रोक्सीमेट हमारे पास थ्री मंथ्स बचे हैं। मुझे पता है आप में से बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट हैं जिनको बहुत ज्यादा डीमोटिवेशन है, सेल्फ डाउट है, एप्रीहेंशन क्रिएट हो चुका है कि सर हमारा तो कैट क्रैक हो ही नहीं सकता क्योंकि भाई टाइम बहुत कम बचा है। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अदर एग्जाम्स की तरफ देख रहे हैं या फिर ये सोच रहे हैं नेक्स्ट ईयर देंगे, अपना कॉन्फिडेंस बिल्कुल लूज कर चुके हैं क्योंकि हो सकता है आपके मॉक्स में नंबर नहीं आ रहे, आप पढ़ाई नहीं कर पाए सही से, आप बिल्कुल ऑफ ट्रैक हो गए हो एंड बिल्कुल डायरेक्शन लेस हो। लेकिन ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको लास्ट ईयर के ऐसे कुछ टॉपर्स की स्टोरी बताने वाला हूं जिन्होंने अपने स्कोर को लास्ट टू से थ्री मंथ्स में 40-50 परसेंटाइल से 95, 97, 98 तक पहुंचा दिया था। आप एक चीज को समझो कि अगर भाई आप अपनी परसेंटाइल को 90 प्लस कर लेते हो, आप इंडिया के टॉप 40 कॉलेजेस में एंटर कर सकते हो। अगर आप अपने स्कोर को 95 प्लस कर लेते हो, आप इंडिया के टॉप 30 कॉलेजेस में एडमिशन ले सकते हो। एंड अगर आप 98 प्लस कर देते हो तो विद इन टॉप 20 कॉलेजेस में आप एडमिशन ले सकते हो। और ये पॉसिबल है बिल्कुल विद इन थ्री मंथ्स। और ये मैं एक्चुअल स्टूडेंट्स की आपको स्टोरी बताने वाला हूं। इसके साथ ही आपको बताऊंगा हर दिन का क्या स्टडी प्लान आपका होना चाहिए। फर्स्ट सितंबर से जो हमारा नया crash course स्टार्ट हो रहा है उस पे मेगा डिस्काउंट है एंड उसकी क्या डिटेल्स है, क्या प्लानर है, किस तरह से पूरा कोर्स चलेगा। इसके साथ ही अगर आप अपना टारगेट बना रहे हो, किस तरह से टारगेट स्कोर बनाना है, क्या आपकी पूरी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, तो एक एक चीज आपकी क्लियर हो जाएगी that how to crack CAT within three months. So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि ऐसी जितनी भी इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। इंस्टाग्राम पे हमारा चैनल है Studybuzz Education, यहाँ पे डेली बेसिस पे आपको quant, shortcut, vocabulary word, GK updates मिलते रहते हैं जो आपकी प्रिपरेशन के लिए हेल्पफुल हो सकते हैं। अब मेरे पास अल्टीमेट क्वेश्चन आता है, सर कैट क्रैक हो सकता है क्या? तो एक बात ध्यान रखो, it's not the failure what stops us, it's the fear. हम अपनी पढ़ाई इसलिए नहीं छोड़ रहे हैं क्योंकि हमारा कैट में कम रिजल्ट आया है। हम अपनी पढ़ाई इसलिए छोड़ रहे हैं क्योंकि हमें डर लग रहा है कि अगर मेरा कैट क्रैक नहीं हुआ तो मेरा गैप ईयर हो जाएगा, अगर मेरे अच्छे मार्क्स नहीं आए तो मैं क्या करूंगा, मैं ऑलरेडी इतना डीमोटिवेट हूं, मॉक्स में मेरे नंबर नहीं आ रहे, एक्चुअल एग्जाम में क्या ही आएंगे, मैंने तो टॉपिक्स की पढ़ाई नहीं करी, मेरी तो प्रैक्टिस स्ट्रांग नहीं है, मेरे तो क्वांट्स बहुत वीक है, मैंने Verbal की इतनी प्रैक्टिस कर ली उसके बाद भी मेरा स्कोर नहीं आ रहा। तो ये फेलियर नहीं है, ये फियर ऑफ फेलियर है जो आपको रोक रहा है कि नहीं यार तू एग्जाम मत दे, और आप ऑटोमेटिकली एक नेगेटिव एनर्जी, एक नेगेटिव थॉट प्रोसेस के साथ आगे बढ़ रहे हो। मेरा आपसे सिंपल सा क्वेश्चन है कि अगर आप किसी भी एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो एंड पर्टिकुलरली अगर मैं कैट एग्जाम की बात करूं तो 500 आवर्स की अगर आप पढ़ाई करते हो तो आप डेफिनेटली इस एग्जाम को बहुत अच्छे से क्रैक कर सकते हो। अब आप ये सोचो कि अगर मैं नेक्स्ट थ्री मंथ्स की बात करूं, मेरे पास 90 से 92 डेज हैं, उन डेज में क्या मैं 500 आवर्स की पढ़ाई कर सकता हूं? अगर आप इसको नैरो डाउन करो, ब्रेक डाउन करो हर दिन की पढ़ाई पे, तो आपको हर दिन अप्रोक्सीमेट फाइव टू सिक्स आवर्स की पढ़ाई करनी है। अगर आप फाइव टू सिक्स आवर्स की पढ़ाई डेली कर जाते हो तो आप एग्जाम डेफिनेटली क्रैक कर सकते हो, अपनी ड्रीम परसेंटाइल अचीव कर सकते हो एंड अपने ड्रीम कॉलेज में जा सकते हो। और ये बात मैं सिर्फ कह नहीं रहा हूं, ये लास्ट ईयर के टॉपर्स की आपको स्टोरी बताता हूं जिन्होंने अपने पूरे के पूरे स्कोर को अपसाइड डाउन कर दिया। वो 40-50 के रेंज से सीधा 97-98 तक पहुंच गए। हर एक स्टूडेंट की एक जर्नी होती है और उस जर्नी को आप कैसे कंप्लीट करते हो, कैसे फिनिश करते हो, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको सबसे इंस्पायरिंग स्टोरी बताता हूं आदित्य गोयल की। भाई आदित्य गोयल ने क्या किया, हमारे यहाँ लास्ट के टू मंथ्स में ज्वाइन किया था एंड उसका जो स्कोर था, इसने खुद बताया सर मेरा मॉक में 40-50 से ऊपर स्कोर ही नहीं आता था, लेकिन लास्ट के टू थ्री मंथ्स में मैं इतना फोकस्ड हो गया, आपने प्रिपरेशन कराई, इसके साथ इस बच्चे ने खुद भी बहुत एफर्ट डाला। भाई एक चीज हमेशा ध्यान रखना, किसी भी कोचिंग का रोल होता है 20 से 30 परसेंट का, ठीक है। बाकी भाई स्टूडेंट की मेहनत है 70 टू 80 परसेंट। हम लोग आपको अच्छी वीडियोस दे सकते हैं, कंटेंट दे सकते हैं, आपको best to best mocks provide कर सकते हैं, एनालिसिस करवा सकते हैं, लेकिन पढ़ना आपको ही है, ठीक है। आप बहुत सारे वीडियोस देखते हो, कंटेंट देखते हो, आप काफी सारी मोटिवेशनल कोट्स पढ़ते हो, लेकिन एक बात अपने माइंड में फिट कर लो कि मोटिवेशन से एग्जाम क्रैक नहीं होता, एग्जाम क्रैक होता है पढ़ाई करने से। तो वो हम अगर डेली करने के लिए तैयार हैं for the next three months एक कंसिस्टेंट एफर्ट के साथ, तो आपका भी स्कोर ऐसे ही चेंज हो जाएगा। भाई इस स्कोर का बच्चे का 40 से 50 स्कोर था एंड उसका एक्चुअल स्कोर आया 97.89। आप देख सकते हो Verbal एबिलिटी में 96.67 एंड then आपका डीआईएलआर में 99.55 एंड क्वांट में 82 एंड ओवरऑल 97.89 एंड आज की डेट में ये बच्चा अपने ड्रीम कॉलेज में पढ़ाई कर रहा है। इसके साथ अगर मैं आपको और स्टोरी बताऊं, आरुषि गर्ग भाई जनरल कैटेगरी आईआईएम बेंगलोर में इसका एडमिशन हुआ है। करंटली ये अपनी MBA आईआईएम बेंगलोर से कर रही है। इसकी परसेंटाइल आई 95.25 एंड लास्ट के टू मंथ्स में प्रिपरेशन किया, सिर्फ लास्ट टू मंथ्स। उसके पहले इस बच्चे को कैट के बारे में, MBA के बारे में भी नहीं पता था, वो अलग एग्जाम्स की तैयारी करी थी, उसने हमारे यहाँ ज्वाइन किया टू मंथ्स के लिए एंड उसका स्कोर आया 95.25। आप यहाँ पे देख सकते हो Verbal का, डीआईएलआर एंड क्वांट का एंड ओवरऑल स्कोर ये आया। Then इनका प्रोफाइल अच्छा था, 10 12 ग्रेजुएशन अच्छे मार्क्स थे, तो इनको आईआईएम बेंगलोर से कॉल आई, इंटरव्यू कन्वर्ट किया and now she is in the dream college. तो टू मंथ्स की मेहनत। उसके बाद आप इस बच्चे को देखो, ओजस माथुर 98.73 परसेंटाइल। इस बच्चे का स्कोर भी बहुत ऊपर नीचे हो रहा था, इसने टेस्ट सीरीज में एनरोल किया था। Then उसके बाद हमने जो मॉक्स प्रोवाइड करते थे हर एक सिचुएशन के लिए प्रोवाइड किए थे, क्योंकि लास्ट ईयर पैटर्न चेंज हो रहा था, पहली बार टू आवर्स का एग्जाम हो रहा था, तो हमने हर एक डिफिकल्टी लेवल को, हर एक नंबर ऑफ क्वेश्चंस को ट्राई किया एंड उसके बाद इस बच्चे का स्कोर एक्सपोनेंशियली इंप्रूव हुआ 98.73 परसेंटाइल। इसके बाद अगर आप और बच्चे देखोगे 98.56, मैं आपको आगे ऐसी ऐसी स्टोरी सुनाऊंगा कि उनके एक्चुअल कैट में भाई 40 50 एंड आज की डेट में वो अपने ड्रीम इंस्टीट्यूट में है। तो ये जो इंस्पायरिंग स्टोरीज है, ये बच्चे आपसे अलग नहीं है। इन स्टूडेंट्स में जो कॉमन चीज है वो यही है कि इन्होंने लास्ट के थ्री मंथ्स पूरी जान लगा दी, पूरा एफर्ट लगा दिया। आप देखोगे यहाँ पे सैनी मुरली मोहन 98.29 परसेंटाइल। हमारी अप्रोच ही बहुत क्लियर थी कि जो भी टॉपिक्स है उनको इजी टू इजी फॉर्म में हमें चेंज कर देना है, जितने भी हार्ड कॉन्सेप्ट है उसको सिंपलर वे में समझाना है एंड उसके बाद इस बच्चे की प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच ही चेंज हो गया एंड वो ज्यादातर क्वेश्चन विद इन सेकंड्स करने लगा and that is why 98.29 percentile इस बच्चे ने अचीव करी। आप राघव को देखो, इसने लास्ट टू मंथ्स के लिए ज्वाइन किया था एंड लास्ट टू मंथ्स में इसने भाई कंप्लीटली पूरा का पूरा जो अपना स्कोर था ड्रास्टिकली चेंज कर दिया and he scored 98.18 in actual CAT exam. आप इसके बाद अगर स्टोरी देखना चाहते हो, Saumya Gupta again two months के लिए ज्वाइन किया था 97.16 परसेंटाइल एंड इस बच्चे ने अपना पूरा का पूरा स्कोर अगेन शिफ्ट कर दिया। इसका कॉन्फिडेंस बहुत कम था, सर मेरे को ये कॉन्फिडेंस नहीं आता मेरा आंसर सही होगा कि गलत होगा, मुझे तो लगता नहीं मैं स्कोर कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, एंड एक्चुअल स्कोर देखो 97.16। तो हर टॉपर, हर टॉपर जिसने एग्जाम टॉप किया वो नर्वस रहता है, उसको ये लगता है पता नहीं मैं कर पाऊंगा नहीं कर पाऊंगा, लेकिन अगर आपकी प्रिपरेशन सॉलिड है, आपने एफर्ट जेन्युइनली डाला है, तो आप डेफिनेटली एक अच्छा रिजल्ट देखने वाले हो। जया की अगर आप बात करते हो 96.08 परसेंटाइल, कितने मार्क्स पे, 80 मार्क्स पे आई है एंड इस बच्चे ने क्या बोला कि सारे के सारे कॉन्सेप्ट हमने बेसिक से करे एंड हर एक टॉपिक हमने एडवांस लेवल तक कवर किया, जिसकी वजह से इस बच्चे ने स्कोर को अचीव किया। अगर मैं आपको एक बहुत इंस्पायरिंग स्टोरी बताऊं तो भाई इस बच्चे ने टू मंथ्स में 96.07 परसेंटाइल अचीव करी है। एल देख लो, आप खुद देख सकते हो, Studybuzz help me to complete my syllabus two months before exam. Two months में इसने सारी की सारी चीजें क्लियर करी हैं एंड इसने पूरी जान लगा दी उन टू मंथ्स में और पूरा का पूरा एफर्ट लगाने के बाद then he scored a good score, जिसके बाद ये आज की डेट में अच्छे इंस्टीट्यूट में पहुंच चुके हैं। उसके बाद अगर आप देखोगे 96.03, अगेन भाई इस बच्चे को मैंने यही बोला था कि अगर आप एग्जाम क्रैक करना चाहते हो, जो टेस्ट है फुल लेंथ मॉक टेस्ट और जो टॉपिक वाइज टेस्ट है उनको सिंसियरली प्रैक्टिस कर लो एंड उनका एनालिसिस कर लो, आपको ऑटोमेटिकली ये पता चल जाएगा आपके स्ट्रॉन्ग एरियाज क्या है एंड आपके वीक एरियाज क्या है। वो स्कोर आया 96.0। इसके बाद अगर हम इस बच्चे की बात करें, बहुत ज्यादा इंस्पायरिंग स्टोरी है शेफाली शर्मा की। अगर आप देखोगे इस बच्चे ने एक्चुअल कैट एग्जाम दिया था 2019 में, स्कोर आया 70 परसेंटाइल एंड ये लगा कि यार अब मैं कुछ नहीं कर सकता। देखो काफी सारे लोगों को लगता है कि 98, 99, 97 वाले ही टॉपर्स होते हैं, लेकिन मैं हमेशा बोलता हूं हर स्टूडेंट की एक जर्नी है। एक स्टूडेंट अगर 70 से भी अगर 90, 95 पे पहुंचता है, एक बच्चा 50 से अगर 90, 95 पहुंच रहा है तो उसने अपने स्कोर को एक्सपोनेंशियल इंप्रूव करा। अगर आप परसेंटेज की टर्म्स में देखोगे तो इस बच्चे ने 70 से 92 पे अचीव करा एंड मैंने आपको बताया 90 से ऊपर आते ही आप टॉप 30-40 इंस्टीट्यूट में एंटर कर जाते हो, जिसके बाद आप कॉलेज में अच्छा करोगे तो बहुत अच्छे से आप करियर अपना प्रोग्रेस कर सकते हो। अगर आप देखोगे गौरव की कहानी, भाई 67 परसेंटाइल आई थी कैट 2019 में एंड 2020 में स्कोर चेंज हो गया 90.58। तो ये नहीं है कि आप एग्जाम को क्रैक नहीं कर सकते, ये नहीं सोचना कि यार मेरे तो नंबर ही नहीं आएंगे, मैं तो कुछ कर ही नहीं सकता। आप किसी भी बच्चे का एग्जाम्पल देख लो, जसमीत का आप एग्जाम्पल देख लो, 42 परसेंटाइल इन 2019, And I lost all the hope as I left my job and उसके बाद वो टोटली कंफ्यूज थी। लेकिन जब उन्होंने लास्ट ईयर मेहनत करी, तैयारी करी, उसका स्कोर ड्रास्टिकली चेंज हो गया एंड she achieved 90.1 और 42 से 90 की जंप कितनी ह्यूज जंप है। तो आपको ये चीज समझनी है कि अगर आप एक सीरियस एस्पिरेंट हो जो एक स्कोर को अचीव करना चाहता है तो इम्पॉसिबल नहीं है। हमारे पास थ्री मंथ्स का टाइम है। अगर आप अपने आप से कमिटमेंट कर लेते हो कि मैं इन थ्री मंथ्स मेहनत करने के लिए तैयार हूं, तो आप भी वो 99 परसेंटाइल, 98 परसेंटाइल, 90, 95 के जो बेंचमार्क्स होते हैं उनको क्रॉस कर सकते हैं। क्यों? इसका रीजन है क्योंकि 99 परसेंटाइल लाने के लिए आपको 99 परसेंटेज पेपर नहीं करना। मैं आपको बहुत एक इन डेप्थ एनालिसिस बताता हूं, आप ये एनालिसिस देखो। लास्ट ईयर 99 परसेंटाइल के लिए 101 मार्क्स चाहिए थे, विच मींस 34 क्वेश्चन। भाई 76 में से 34 क्वेश्चन मतलब less than 50% of the exam आपको करना था एंड आप 99 परसेंटाइल बन गए हो। आपको 95 परसेंटाइल चाहिए थी, 76 मार्क्स चाहिए थे जो आपके 25 क्वेश्चंस पे आ रहे हैं। अगर आप 25 करेक्ट क्वेश्चन कर दो, 25 out of 76, that is not even one third of the paper, right. उसके बाद अगर आप देखोगे 90 परसेंटाइल का अगर आप बेंचमार्क बना रहे हो, 63 मार्क्स में 90 परसेंटाइल आई थी, विच इज 21 क्वेश्चंस। तो 21 क्वेश्चन आउट ऑफ 76 अराउंड आपको कितने क्वेश्चन करने, कितने कम क्वेश्चंस पे आप एक बेंचमार्क स्कोर क्रॉस कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि आपसे एक टॉपिक नहीं हुआ, दो टॉपिक नहीं हुए तो प्रिपरेशन छोड़ दी, अब तो हम कुछ कर ही नहीं रहे। आपके सामने मैं एक्चुअल डेटा बता रहा हूं, आप खुद बताओ अगर आप तीन महीने तैयारी करते हो तो क्या आप 50% की तैयारी नहीं कर पाओगे? आप ये नहीं सोच सकते कि यार मैं सारे टॉपिक्स नहीं कर रहा, मैंने अरिथमेटिक एल्जेब्रा कर लिया है, मैंने LRDI का प्रैक्टिस कर लिया है, मेरे को Verbal पे थोड़ी सी कमांड बनानी है, तीन महीने मैंने एफर्ट डाला, मैंने प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व कर लिए। आप डेफिनेटली उस पोजीशन पे आ जाओगे जहां पे आप काफी सारे क्वेश्चंस एग्जाम में सही कर पाओगे। आपको ये थोड़ी किसी ने बोला है कि 76 में से 76 करोगे तभी आपका CAT crack होगा। भाई आपके सामने डेटा है 99 परसेंटाइल के लिए 76 में से 34 क्वेश्चंस करने हैं, 50% पेपर करना है। तो अगर आप आज से भी शुरू करते हो आप डेफिनेटली कर सकते हो। क्वेश्चन ये निकल के आता है क्या क्या एग्जाम के लिए करें हमें सर, अगर आज से पढ़ाई करनी है तो थ्री मंथ्स में मैं किस तरह से अपनी पूरी प्रिपरेशन को डिवाइड करूं, तो आपके सामने भाई मैं पूरे का पूरा स्ट्रक्चर बता रहा हूं। क्वांट्स की अगर मैं बात करूं तो ओवर the years quants में बच्चों को सबसे ज्यादा डर लगता है, बट ओवर द ईयर्स हुआ क्या है, क्वांट्स का लेवल नीचे गया है। नीचे इसलिए गया है क्योंकि जो आईआईएम्स की बॉडी है उन्होंने कहा पेपर को ना इक्वल बनाना है इंजीनियर्स एंड नॉन इंजीनियर्स के लिए। पहले क्वांट्स डिफिकल्ट होता था लेकिन इंजीनियर्स के लिए वो ईजी होता था, तो वो लोग ज्यादा स्कोर कर पाते थे। अब उन्होंने क्वांट्स मॉडरेट लेवल का कर दिया है और LRDI थोड़ा सा डिफिकल्ट करा है। इस वजह से LRDI क्योंकि सबके लिए एक नया सब्जेक्ट है, एट पार हो गया, एंड क्वांट सबके लिए मॉडरेट है, वो भी एट पार हो गया। तो अगर आप लास्ट फाइव सेवन ईयर्स के पेपर को एनालाइज करोगे तो आपको पता चलेगा जो सबसे ज्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं वो TSD, time at work, pipes and cistern, percentages, profit loss, मतलब जो आपका अरिथमेटिक सेक्शन होता है वहां से आते हैं। अरिथमेटिक के बाद आपके जो ज्यादातर क्वेश्चंस बनते हैं वो एल्जेब्रा पोर्शन से बनते हैं, जिसमें identities, equations, quadratic equation, integral solution, graph algebra, modulus function, operations, inequality.
इनके क्वेश्चन बनते हैं। तो अगर आपको ये लगता है नहीं पहले मुझे वो चीजें करनी है जो मेरे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो ज्यादा स्कोरिंग हो, आप अरिथमेटिक और एल्जेब्रा पहले कर सकते हो। देखो गारंटी नहीं है कि यही आएगा, ये मैं आपको पास्ट ईयर के ट्रेंड के बेसिस पे बता रहा हूं कि हमेशा अरिथमेटिक और एल्जेब्रा किसी भी एग्जाम में ज्यादा पूछा जाता है। जब आप ये फिनिश कर लो उसके बाद आप number system, geometry and then आपका मॉडर्न मैथ्स फिनिश कर सकते हो। अगर मैं LRDI की बात करूं तो LRDI में कॉन्सेप्ट कम है, प्रैक्टिस ज्यादा है। तो LRDI में जैसे मैंने लास्ट ईयर 99 स्कोर किया था तो उसका रीजन ये नहीं था मैं एक एक टॉपिक प्रैक्टिस कर रहा हूं, नहीं, मैं मिक्स क्वेश्चंस की प्रैक्टिस बहुत करता था। और LRDI ना कॉन्स्टेंटली आपका इंप्रूव होता है, तो आपको हर दिन दो सेट तीन सेट सॉल्व करने हैं। उससे क्या होगा, आपका कॉन्फिडेंस डेवलप होगा कि इस टाइप के क्वेश्चन को किस तरह से अप्रोच करना है। साथ में LRDI में बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है कि आप प्रीवियस ईयर के पेपर जरूर करो, क्योंकि प्रीवियस ईयर के पेपर में ना आपको ये आइडिया लग जाता है कि अगर मेरे सामने ये फाइव सेट्स होते, मेरे सामने ये एट सेट्स होते, तो कौन-कौन से क्वेश्चन मुझे पिक करने चाहिए थे, और अगर पिक करने थे तो किस तरह से उनको अप्रोच करना चाहिए था। उसके साथ अगर मैं Verbal की बात करूं तो Verbal में काफी सारे सेक्शनल टेस्ट करने। देखो Verbal में आपको कॉन्सेप्ट का आइडिया होना इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए भाई इंप्लिसिट स्टेटमेंट में किस तरह से आइडेंटिफाई किया जाता है, इन्फ्रेंस का मीनिंग क्या होता है, टाइटल बेस्ड आरसी कौन से होते हैं, टोन्स कौन कौन सी होती है आरसीज में। एक बार आपने कॉन्सेप्ट पढ़ लिए, उसके बाद जितने आरसीज आप प्रैक्टिस करोगे, जितनी वैरायटी आप प्रैक्टिस करोगे, उतना बेटर होगा। ठीक है, काफी सारे लोग बोलते हैं सर इस समय नोवेल रीडिंग्स वगैरह करनी चाहिए क्या? देखो इस समय वो राइट टाइम नहीं है। क्यों? क्योंकि जब आप एक नोवेल रीड करते हो तो आप एक पर्टिकुलर जॉनर रीड कर रहे हो, करेक्ट। लेकिन जब आप आरसीज प्रैक्टिस कर रहे हो, चाहे वो प्रीवियस ईयर के प्रैक्टिस कर रहे हो या किसी के टॉपिक टेस्ट से कर रहे हो, तो आप कभी इकोनॉमिक आरसी कर रहे हो, आप कभी लिटरेचर कर रहे हो, कभी टेक्नोलॉजी कर रहे हो, तो उससे आपको ज्यादा एक्सपोजर मिलता है, वैरायटी ऑफ रीडिंग मिलती है and different set of questions की भी प्रैक्टिस आपकी होती चली जाती है। तो ये मेरा डिटेल्ड ब्लूप्रिंट है जो सिलेबस मुझे करना है। अब अगर आप खुद करते हो वेल एंड गुड है। अगर आप ये चाहते हो कि नहीं सर मुझे एक तैयारी करनी है और मैं तीन मंथ्स पूरा एफर्ट लगाने के लिए तैयार हूं, मैंने आपको क्या बोला, मैंने बोला तुम्हें 500 घंटे की पढ़ाई करनी है, 500 आवर्स अगर आपने पढ़ लिया तो आप अपना एग्जाम क्रैक करने वाले हो। तो इसीलिए एक बहुत ही सिस्टमैटिक ऑर्गेनाइज आपके लिए कोर्स निकाल रहे हैं। फर्स्ट सितंबर से हमारा crash course स्टार्ट हो रहा है। ये एक सेल्फ पेस्ड लर्निंग कोर्स है, आप इसको अपने टाइम के हिसाब से पढ़ सकते हो। इस कोर्स में मैं आपको 150 आवर्स के वीडियो लेक्चर्स दे रहा हूं जो एकदम कैट रिलेटेड है, जिसमें आपके पूरे पूरे Quants, LRDI, Verbal covered है कैट एग्जाम का। इन 150 आवर्स में आपको एक एक टॉपिक बेसिक से लेकर एडवांस तक कराया गया है, बेसिक से लेकर एडवांस तक कराया गया। आपने कहा नहीं मुझे बेसिक पोर्शन पहले से आता है, आप डायरेक्ट आगे वाले क्वेश्चन सॉल्व करो जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है, कैट ओरिएंटेड क्वेश्चन है। आपने कहा सर मुझे बेसिक नहीं आता, स्टार्टिंग से पूरा लेक्चर देखो, हर एक लेक्चर अराउंड वन आवर का होता है। उस लेक्चर को जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपका एक एक डाउट क्लियर होता चला जाएगा, एक एक कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होता चला जाएगा। उसके साथ मैंने आपको एक आईडी पासवर्ड यूजर नेम देना है। जब आप पोर्टल पे लॉगिन करोगे तो वहां पे आपके टॉपिक वाइज टेस्ट होंगे। आपने वीडियो देखा और उस टॉपिक का टॉपिक वाइज टेस्ट कर लिया तो आपकी प्रैक्टिस हो चुकी है, ठीक है। इसके साथ इन वीडियो लेक्चर्स में मैंने आपको लास्ट फोर इयर्स के कैट 17 से कैट 20 तक हर एक एग्जाम के हर एक स्लॉट का मैंने वीडियो सॉल्यूशन आपको दिया है और उन्हीं पेपर को मैंने यहाँ पे मॉक की फॉर्म में भी दिया। आपको एडिशनल मैंने मॉक्स भी प्रोवाइड करे हैं कैट के सारे के सारे पेपर। तो इससे क्या होगा, आप कैट के जब पेपर लिखोगे मॉक वाले तो आपको ये पता चल जाएगा कि उस मॉक के अकॉर्डिंग आप कहां स्टैंड करते हो, एंड then आप वीडियो सॉल्यूशन देखोगे तो आपका एक तरह से रिवीजन हो गया। Then आपको 25 फुल लेंथ मॉक्स प्रोवाइड करते हैं जो आपके एकदम लेटेस्ट पैटर्न पे है, और उस लेटेस्ट पैटर्न पे जब आप उनको प्रैक्टिस करोगे तो ऑटोमेटिकली आप देखोगे कि काफी अच्छे से आप यहाँ पे अपनी कमांड बना पा रहे हो। Verbal, LRDI, क्वांट्स के सेक्शनल टेस्ट आपको दिए जाएंगे ताकि अगर आपका एक सेक्शन वीक है तो उस सेक्शन में कैसे अपना time taken per question reduce करना है, अपनी एक्यूरेसी को इंप्रूव करना है। तो फुल फ्लेजेड एक कंप्लीट कोर्स है जिसके बाद आपको और कुछ नहीं करना। तीन महीने आप इसकी सिंसियरली तैयारी कर लोगे तो आपका पूरा syllabus, revision, practice, mocks, sectional test, हर एक चीज कवर अप हो जाएगी। अगर मैं आपको बताऊं इसको पढ़ना कैसे, स्ट्रक्चर कैसे करना है, आप जैसे ही एनरोल करोगे स्टेप वन है वीडियो लेक्चर देखना है। आपको एक टाइम टेबल मैं देने वाला हूं आगे, उसी के अकॉर्डिंग देखोगे वेल एंड गुड है। आप अपना टाइम टेबल बनाना चाहते हो वो भी बना सकते हो, तो आप उसके अकॉर्डिंग वीडियो लेक्चर देखो। वीडियो लेक्चर जब आप देखोगे उसके बाद आपको पोर्टल पे जाना है, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस। जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल आज आपने मिक्सचर एंड एलिगेशन का लेक्चर देखा, तो आप मिक्सचर एंड एलिगेशन का टॉपिक टेस्ट यहाँ पे अपीयर कर लो। तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे आप इसको अपीयर करोगे यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन मिल जाएंगे। तीन टेस्ट मिलते हैं हर एक टॉपिक के, इजी, मॉडरेट, एडवांस। तो आप इजी वाला करोगे तो आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस हो गई, फिर मॉडरेट एडवांस करोगे तो आपकी हाई लेवल की प्रैक्टिस हो गई। इसके अलावा आपको और कुछ भी नहीं करना। सिमिलरली जब Verbal करोगे, Verbal में आपने आरसी देखा, आप यहाँ पे आए, आरसी के आपको बहुत सारे प्रैक्टिस टेस्ट दिए, one two three four five six, आप उसमें से अपने आरसी को अटेम्प्ट करोगे, आपका आरसी भी प्रैक्टिस हो रहा है। और जितने भी हमारे टेस्ट होते हैं ना, वो सारे के सारे टाइमर बेस्ड टेस्ट होते हैं। इससे हेल्प ये होती है कि जो हमारे एक एंग्जाइटी होती है, जो पैनिक बटन होता है ना, आपने बहुत बार नोटिस किया होगा, वो टाइमर कम होता रहता है, हमारे क्वेश्चंस गलत होते रहते हैं। वो इसीलिए होते हैं क्योंकि आप टाइमर के साथ हैबिचुअल नहीं हो। तो हमारे सारे के सारे पेपर जो होते हैं, टेस्ट होते हैं, वो टाइमर वाले होते हैं। तो इससे क्या होगा, आप इसके साथ भी हैबिचुअल हो जाओगे और जैसे आपका टाइम फिनिश होगा आपके सामने सारे क्वेश्चंस और सारे के सारे क्वेश्चन का डिटेल्ड आंसर आ जाएगा। वहां से आप एनालाइज कर सकते हो क्या सही हुआ क्या गलत हुआ। जब आपने पूरी पूरी टॉपिक वाइज प्रैक्टिस और वीडियो लेक्चर फिनिश कर दिए, फिर हम लोग मूव ऑन करेंगे अपने full length and sectional mocks की तरफ। सेक्शनल मॉक्स और फुल लेंथ मॉक्स को जब हम अपीयर कर रहे होंगे, अपने सेक्शनल टेस्ट को दे रहे होंगे, तो ये जितने भी पेपर आपके लिए बनाए गए हैं ये इसी अप्रोच से बनाए गए हैं कि जो लेटेस्ट आपका कैट एग्जाम होने वाला है तो उसमें most important most trending questions मुझे कैसे करने हैं, ठीक है। तो वो हम पूरे के पूरे यहाँ पे एक एक चीज को अंडरस्टैंड करेंगे एंड then यहाँ पे हम लोग इंप्रूव करेंगे। इसके बाद आपको स्टेप फोर है कैट के प्रीवियस ईयर के पेपर कर लेंगे, ट्वेंटी के, नाइनटीन के, एटीन के। तो इससे क्या होगा, लास्ट के ईयर के जितने भी क्वेश्चंस है, चाहे वो LRDI हो, Verbal हो, क्वांट्स हो, आप एकदम फेमिलियर हो जाओगे एंड इनके वीडियो सॉल्यूशन देख लोगे। तो आप एक चीज समझो, आपने पहले वीडियो से एक टॉपिक करा, फिर आपने टॉपिक वाइज टेस्ट पोर्टल पे करा, फिर आपने फुल लेंथ मॉक्स में उस टॉपिक के क्वेश्चंस देखे, देन आपने प्रीवियस ईयर में देखे। तो एक ही टॉपिक आप तीन से चार बार कर रहे हो तो रिवीजन वाला प्रॉब्लम भी खत्म हो गया है एंड एक कॉम्प्रिहेंसिव preparation आपकी हो रही है, ठीक है। अगर आपको टाइम टेबल देखना है किस तरह से आपका टाइम टेबल बनाया गया है, तो यहाँ पे मैंने वीकली रिवीजन से लेके हर एक चीज का ध्यान रखा है और इस टाइम टेबल को फॉलो कर सकता है। अगर आप ज्वाइन करते हो तो इस टाइम टेबल से लेक्चर्स देखोगे तो आपकी सारी चीजें स्ट्रक्चर्ड तरीके से फिनिश होंगी। अगर आप खुद सेल्फ प्रिपेयर कर रहे हो तो भी आप इसको फॉलो कर सकते हो। उसका स्क्रीनशॉट लेना है ले लो, ये आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकता है। तो फर्स्ट सितंबर से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। कैट मॉक वन आप दोगे, आप सबसे पहले कैट का मॉक दे दोगे, उससे आपको ये आइडिया लग जाएगा मैं कहां स्टैंड करता हूं और मुझे क्या-क्या चीजें बेटर करनी है। देन यहाँ पे मैंने क्वांट्स का शेड्यूल लिखा है, आपको सेकंड सितंबर को स्पीड मैथ्स का वीडियो देखना है, इधर Verbal में आपको आरसी कॉन्सेप्ट वीडियो देखना है। हर एक वीडियो का लेंथ अप्रोक्सीमेट वन आवर का होगा एंड देन उसके बाद आपको पोर्टल पे प्रैक्टिस करनी है। तो 150 आवर्स का हमें वीडियो लेक्चर फिनिश करना है सारा, देन हमें 350 आवर्स पोर्टल पे प्रैक्टिस करनी है एंड आपकी पूरी की पूरी कैट प्रिपरेशन 500 आवर्स की स्टडी में हो जाएगी। तो वही डेली बेसिस पे फाइव टू सिक्स आवर्स की हमें यहाँ पे पढ़ाई करनी है। उसके बाद अगर मैं क्वांट्स की बात करूं तो क्वांट्स में भाई आपको time and work, pipes and cistern, averages देखना है। LRDI में आपको लीनियर अरेंजमेंट का वीडियो लेक्चर देखना है। Verbal में आरसी प्रैक्टिस करना है पोर्टल पे और फिर आपको थोड़ा सा वोकैब करना है। वोकैब करने का फायदा होता है आरसी में आप जल्दी जल्दी चीजों को कॉम्प्रिहेंड कर पाते हो। उसके बाद अगर आप देखोगे वीकली रिवीजन का मैंने आपको एक डे दिया है हर वीक में। इससे क्या होगा, अगर आपका कोई टॉपिक मिस हो गया, आप नहीं पढ़ पाए थे या किसी दिन आपकी पढ़ाई बीच में रह गई थी या फिर आपको रिवाइज करना है, इस डे को आप बफर डे की तरह यूज कर सकते हो। देन सेवन सितंबर को आपको परसेंटेजेस का video, then profit and loss, then ratio proportion, जो भी टॉपिक आप वीडियो देख रहे हो पोर्टल पे उस टॉपिक का प्रैक्टिस करना है। देन LRDI की बात करें तो circular arrangement, numeric logic, logical condition, इधर आपको RC video one, RC video two देखना है। देन आपका वीकली रिवीजन, फिर आपको कैट मॉक टू देना है। बहुत सारे बच्चे गलती क्या करते हैं, सर कैट के मॉक्स एंड में देंगे। नहीं, आपके जो मॉक्स है वो आपकी पार्ट ऑफ प्रिपरेशन, आपकी प्रिपरेशन में वो इंक्लूडेड होने चाहिए, तभी तो आपको पता चलेगा ना कि यार मैं ये गलतियां कर रहा हूं, मेरे स्ट्रेंथ एरियाज ये हैं, मेरे वीक एरियाज ये हैं, मुझे इतना टाइम इस क्वेश्चन में नहीं देना चाहिए था, मैंने एक क्वेश्चन पे दस मिनट वेस्ट कर दिए। ये सारी चीजें ओवर द टाइम डेवलप होंगी, ये दस दिन में डेवलप नहीं होंगी। तो हमें टाइम के साथ मॉक्स को अपीयर करना है। देन आपका यहाँ पे टीएसडी टॉपिक के वीडियो लेक्चर देखना है, इधर लॉजिकल कंसिस्टेंसी, इधर गेम्स एंड टूर्नामेंट, इधर आपका आरसी के प्रैक्टिस कंटेंट देखना है। फिर हमारा यहाँ पे नंबर सिस्टम आप देखना चाहते हो, नंबर सिस्टम से आप स्टार्ट करोगे, आपका यहाँ पे ज्योमेट्री चलेगा, ज्योमेट्री के बाद आपका पूरा पूरा एल्जेब्रा स्टार्ट हो जाएगा। इधर आपका एलआर के टॉपिक चल रहे हैं, critical path, complex puzzle, complex arrangement, इनके आप वीडियो लेक्चर देखोगे, पोर्टल पे प्रैक्टिस करोगे। देन आपका यहाँ पे DI tables and caselet, charts and diagram, इधर आपका आरसी का प्रैक्टिस चल रहा है और जो वोकैबुलरी के कुछ लेक्चर्स हैं जो आपके हेल्पफुल हो सकते हैं वो चल रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो एल्जेब्रा इधर आपका पोर्शन फिनिश हो जाएगा, इधर आपका डीआई फिनिश हो जाएगा, इधर आपके नॉन आरसी टॉपिक जैसे आपके पैरा जंबल्स हो गया, पैरा समरी हो गया, पैरा कंप्लीशन हो गया, ये सारे टॉपिक्स आप यहाँ पे फिनिश कर लोगे। इसके बाद मैंने आपको क्या प्रोवाइड किया, यहाँ पे आपका सिलेबस खत्म हो गया, तो ट्वेंटी अक्टूबर तक आपने लगभग अपना सिलेबस फिनिश कर दिया है। देन आपको मैंने एक मिसलेनियस फोल्डर दिया है, उस मिसलेनियस फोल्डर में लास्ट 15 से 20 इयर्स के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वांट के क्वेश्चंस हैं उनके वीडियो सॉल्यूशंस आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। तो इसमें क्या होता है, टॉपिक वाइज सेग्रीगेटेड है। आपने एक दिन रेशो देख लिया, एक दिन परसेंटेज देख लिया, उससे आपका एक तरह से क्वांट का रिवीजन हो गया, क्योंकि क्वांट का सिलेबस ज्यादा होता है, आपका रिवीजन हो गया। LRDI में आप सारे टॉपिक्स के वीडियोस देख चुके हो, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस कर चुके हो। अब काम आता है सेक्शनल टेस्ट। अब हमें मिक्स टेस्ट देने हैं, अब हमें 40-40 मिनट्स के टेस्ट देके ये देखना है क्या हम वहां पे इंप्रूव कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे। तो यहाँ पे आप sectional test 1, sectional test 2, 3, 4 appear करोगे, इधर आप आरसीज को अपीयर करोगे, ठीक है। एंड then आपके यहाँ पे Verbal के भी सेक्शनल टेस्ट चल रहे हैं, क्योंकि Verbal में भी आप मिक्स प्रैक्टिस करोगे तभी आपकी एक्यूरेसी बेटर होगी। इधर आपने Quants के सारे 23 लेक्चर्स खत्म कर दिए, जिसमें लास्ट 15-20 इयर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं हर एक टॉपिक के। इधर आपने LRDI के सारे सेक्शनल टेस्ट फिनिश कर दिए, इधर आपने Verbal के सेक्शनल टेस्ट फिनिश कर दिए, इधर आपने CAT मॉक 11 और CAT मॉक 10 तक फिनिश कर दिया है। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने वीडियो सॉल्यूशंस देखना है प्रीवियस ईयर के। तो CAT 20 का स्लॉट 1 का वीडियो देखना है, इधर क्वांट में, इधर LRDI में और इधर आपको Verbal में देखना है। Then similarly आपका यहाँ पे CAT slot 2, CAT slot 3, then CAT 19 slot 1, slot 2, CAT 2018 और CAT 2017। तो आपने पूरा का पूरा रिवीजन कर लिया। अब अगर आप देखोगे तो ट्वेंटी फर्स्ट तक आपने अपना पूरा सिलेबस फिनिश कर दिया है। लास्ट वीक में आपने एक दो मॉक लिख के फाइनल अपना रिवीजन किया एंड 28 नवंबर को आप अपने एग्जाम के लिए अपीयर करोगे। तो आपने यहाँ पे क्या किया, आपने वीडियोस के सारे कॉन्सेप्ट, सारे के सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए, आपने सेक्शन टेस्ट दे दिए, टॉपिक वाइज प्रैक्टिस कर ली, आपने फुल लेंथ मॉक्स दे दिए हैं, आपने प्रीवियस ईयर के वीडियोस देख लिए, तो एक कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन हो चुकी है। एक एक टॉपिक आप 4 से 5 बार कर चुके हो, लेकिन ये आपको फॉलो करना पड़ेगा। आपको बेस्ट टू बेस्ट हम लोग टाइम टेबल दे रहे हैं, इजीएस्ट टू इजीएस्ट आपको वीडियो लेक्चर देख रहे हैं कि आप भाई सिंपल से सिंपल लैंग्वेज में चीजों को जल्दी ग्रैस्प कर पाओ। आपको टू the point content दे रहे हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, आप लिमिटेड टाइम में मैक्सिमम आउटपुट निकाल पाओ। लेकिन अब आपके ऊपर है कि क्या आप वो daily 5 to 6 hours devote करने वाले हो कि नहीं करने वाले। क्योंकि अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हो, सर मुझे एग्जाम क्रैक करना है, फर्क नहीं पड़ता कि मैंने पहले क्या किया, मैंने पिछले 6 महीने पढ़ाई करी कि नहीं करी, सर मैं इससे पहले तो बहुत बेकार था। अगर आप आज की डेट में श्योर हो, सर अब मैं श्योर हूं कि नेक्स्ट 3 मंथ्स पढ़ना है, जो टाइम चला गया, जो टाइम पढ़ाई नहीं करी भूल जाओ उसको, लेकिन अब जो हमारा टाइम है उस 3 मंथ्स को हम कैसे यूटिलाइज करते हैं वही डिफाइन करेगा कि आप कौन से MBA कॉलेज में एंटर कर रहे हो। आपने पढ़ाई करी, आपको सेल्फ डाउट हुआ, आपको अपने ऊपर एप्रीहेंशन हुआ, आपने भाई अपनी प्रिपरेशन को मिडवे में छोड़ दिया, आप ऑफ ट्रैक हो गए, आपके मॉक्स में नंबर कमा रहे हैं, तो उसका सॉल्यूशन ये नहीं है कि प्रिपरेशन छोड़ दो, उसका सॉल्यूशन है कि अब और अच्छे से एक डायरेक्शन के साथ, एक ऑर्गेनाइज तरीके के साथ पढ़ाई की जाए। तो इसी माइंडसेट के साथ आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। आपको भाई ये कोर्स इस समय बहुत ही डिस्काउंटेड फीस पे मिल रहा है, तो आप वेबसाइट पे चेक कर लो studybuzz dot co dot in and आप अवेल करोगे विद इन 24 आवर्स आपके ईमेल पे आपका कोर्स आ जाता है, आपका time table, planner, user name, password आ जाता है। आप अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करो and you are good to go. इस कोर्स के बारे में और डिटेल्स लेनी है तो हमारा whatsapp नंबर है double nine five eight nine three double seven zero five. So all the very best, thank you so much. And एक बात हमेशा ध्यान रखना that you are not going to accept defeat until you compete. तो कंपटीशन में रहना है, पार्टिसिपेट करना है, 100% एफर्ट लगाना है, फिर देखा जाएगा क्या रिजल्ट आता है। So take care, good luck.